स्वागत है आपका Ashish Techno Zone में। तो आज के इस वीडियो में हम earning app की सीरीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। तो इसे मैं स्टार्ट करता हूं तो यहाँ पर लॉगिन और साइन अप का प्रोसेस आता है, तो मैं इसे बाद में आपको करके दिखाऊंगा, लेकिन फ़िलहाल मैं आपको लेकर चलता हूं Sketchware प्रोजेक्ट में। मैं वीडियो में कोई देरी नहीं करूंगा और यहाँ पर क्या करना है आपको, मेन एक्शन में आज हम यूज़र ऑथ के पेज में बनाएंगे, क्योंकि यहाँ पर हमें आज क्या करना है, इसके इसके इस प्रोफाइल वाले पेज को हमें डिज़ाइन करना है। ये जितना भी चीज़ है हमने यहाँ पर आइकॉन एक्स्ट्रा लगाया हुआ है, तो आप इस इस टाइप का आइकॉन्स लगा सकते हैं। अगर आपको चाहिए तो आप मुझे Telegram में मैसेज कर सकते हैं पर्सनली, तो आप वहाँ पर मैं बना करके आपको दे दूँगा, या फिर ग्रुप में ही मैसेज करिए, वहाँ पर अब आप मैं आपको दे दूँगा। नीचे Telegram चैनल का लिंक है, जा करके आप वहाँ पर ज्वाइन हो सकते हैं। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, तो आज इसी पेज का हम लोग ब्लॉक बिल्डिंग करेंगे। तो उसके पहले हमें जाना है यूज़र ऑथ के पेज में, क्योंकि यहाँ पर कुछ मिसिंग है, कुछ कमी है। तो यहाँ पर हमें एक टेक्स्ट व्यू लेकर के लॉगिन साइन अप बटन के नीचे में रख देना होगा इस तरह से। और इसमें क्या करना होगा, इसके अंदर में एक टेक्स्ट ऐड करना होगा जो कि है at the rate Gmail dot com. At Gmail dot com आपको यूज़ करना है, आपको इसे सेव कर लेना है और आपको इसको हाइड रखना है। आपको ध्यान देना है कि ये जो आपका है ये टेक्स्ट व्यू कौन सा है, तो आप यहाँ से इसकी आईडी देख सकते हैं, टेक्स्ट व्यू टू है। ओके, तो हम इसे याद रखेंगे, टेक्स्ट व्यू टू है। इवेंट में जाएंगे, इवेंट टैब में ऑन ऑन क्रिएट में जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर व्यू में चले जाना है और व्यू में जाने के बाद सेट विजिबल में जाना है और यहाँ पर जाने के बाद आपको ये वाला टेक्स्ट व्यू टू सेलेक्ट करने के बाद इसको गोन कर देना है, ताकि ये दिखे नहीं, ये पूरा तरह से छिप जाए, हाइड हो जाए। और आपको इसमें ध्यान रखिएगा, आप इनविजिबल मत कीजिएगा। अगर आप इनविजिबल करेंगे तो दिखेगा नहीं, लेकिन उसके जगह पे स्पेस खाली रह जाएगा, तो वो अच्छा नहीं लगेगा। तो आपको गोन करके सेलेक्ट कर देना है एंड यहाँ से आपको बैक हो जाना है। आज यहाँ तो पड़ोस में गाना चल रहा है, तो बैकग्राउंड साउंड मैं इसमें वीडियो में यूज़ नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि यही हमारे लिए बैकग्राउंड साउंड है आज। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से आप ऑन क्रिएट यूज़र कंप्लीट में जा सकते हैं, या नहीं तो कंपोनेंट टैब में एफ ऑथ से आप जा सकते हैं यहाँ से। ओके, आप देख सकते हैं यहाँ से ऑन क्रिएट यूज़र कंप्लीट में आपको जाना है और यहाँ पर जाने के बाद आपको इतना सारा चीज़ आप तो सेट नहीं किए होंगे, शायद मेरे ख्याल से आपका इतना चीज़ ही सेट हुआ होगा। ओके, मैं दिखा देता हूँ आपका कौन कौन सा चीज़ सेट है। मैं यहाँ से बैक करता हूँ और आपका ये वाला सेट होगा, इतना आपका सेट नहीं होगा, इस तरह से होगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर से इस तरह से आपका अगर सेट होगा तो यहाँ से आपको ब्लू वाला जितना ब्लॉक्स है इसको पकड़ करके इसके नीचे में लगा देना है, ठीक है। इसके बाद ये जो ब्लू वाला है इसको और ये स्काई कलर वाला, इसको आपको पकड़ करके डिलीट कर देना है। और डिलीट करने के बाद आपको क्या करना है, कंपोनेंट में जाना है और कंपोनेंट में जाने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाएगा ये वाला फायरबेस डेटाबेस का एड की वाला ऑप्शन।
तो इस की में आपको क्या करना है, की वाला लेने के बाद आपको इसमें फायरबेस डेटाबेस सेलेक्ट करना है और मैप भी आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको एड की में यहाँ से आपको मिल जाएगा फायरबेस गेट ऑथ UID मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप गेट UID करके लगा देंगे, ठीक है। एंड इसके बाद आपको यहाँ से बैक करना है और यहाँ से आपको ये सेट वाला ऐसे करके यहाँ इसके नीचे में लगा देना है, तो ये लग जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर एक नया चीज़ ऐड करना है। नया चीज़ वेरिएबल में जाना है आपको, और वेरिएबल में जाने के बाद मैप मिल जाएगा जो आपने पिछले वीडियो में बनाया हुआ है। तो यहाँ पर पुट की आप लगा लेंगे ऐसे, और इसके बाद मैप डाटा ये वाला सेलेक्ट करके यहाँ लगा देना है। और पुट की में आप URL लगाएंगे, URL URL लगा सकते हैं या फिर प्रोफाइल URL, जो भी आपकी मर्जी। इसके हम यूज़ करेंगे URL प्रोफाइल के URL के लिए, ओके। यूज़र का जो इमेज रहेगा उसके लिए हम यूज़ करेंगे। तो इसमें फ़िलहाल हम वैल्यू में इसको ब्लैंक रखेंगे, इसको कुछ नहीं रखना है क्योंकि हमें इसका केवल की जनरेट करके छोड़ देना अभी, समझ गए। तो यहाँ पर आप इसको इतना करके छोड़ लीजिए। एंड इसके बाद आपको जाना है on sign in user complete में। आपका इतना कुछ बना होगा, आपको चले जाना है कंपोनेंट टैब में और एड टैब करना है। यहाँ पर कंपोनेंट्स ऐड कर लेना है, कौन सा कंपोनेंट ऐड करना है, यहाँ पर सेट प्रेफरेंसेस आप ऐड कर लीजिएगा। सेट प्रेफरेंसेस में आप जो भी आप मर्जी आपका नाम सेट प्रेफरेंसेस का एसपी यूज़ कर सकते हैं। मैं ऑलरेडी ऐड कर चुका हूँ, तो आप इसमें ऐड कर लीजिएगा। एंटर फाइल नेम में आपको यूजर्स, ईमेल, डाटा कुछ भी आप अपने मर्जी से रख सकते हैं, लेकिन इसको आपको ध्यान में रखना होगा, ओके। तो यहाँ से मैं फ़िलहाल क्या करता हूँ, ये जो मेरा कंपोनेंट है मैं इसे एक काम करता हूँ, यहाँ पर मैं कंपोनेंट टैब में इसे मैं डिलीट ही कर लेता हूँ और फिर से आपको बना के दिखाता हूँ। कंटिन्यू डिलीट हो चुका है। तो on sign in user complete में मैं जाता हूँ, यहाँ पर ब्लॉक के पास कंपोनेंट में ऐड कंपोनेंट करता हूँ और इसके बाद सेट प्रेफरेंसेस के लिए एसपी यूज़ करता हूँ और इंटर फाइल नेम में मैं डाटा टाइप करता हूँ, ओके। तो ये डाटा हो गया, ऐड कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, ये ब्लॉक लेने के बाद पुट एक्स्ट्रा की, सॉरी ये वाला सेट डाटा की आपको लगाना है इस तरह से करके, और टोस्ट के ऊपर में लगाना है और ऐसे सेट डेटा की दो दो को लगा लेना है और दोनों में आपको सेट प्रेफरेंसेस का एस पी सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको सेट डाटा की, की और आपका ये वैल्यू दो चीज़ होगा। तो की में हम लोग यूज़ करेंगे ईमेल पहला चीज़, और दूसरा चीज़ हम लोग यूज़ करेंगे पासवर्ड, डब्ल्यू ओ पासवर्ड में double S W O R D password. तो हमको दो ही चीज़ हमें गेट करके रखना है। फिलहाल मैं आपको बता दूं कि हम ईमेल और पासवर्ड क्यों यूज़ कर रहे हैं, बिकॉज आप देख सकते हैं यूज़र तो हमेशा लॉगिन करेगा, है ना, और साइन अप का प्रोसेस तो हमेशा नहीं होगा। तो अगर आप अगर उसमें दोनों चीज़ यूज़ करते हैं, जैसे मान लीजिए ईमेल, पासवर्ड, नेम, मोबाइल साथ सभी चीज़ यूज़ करते हैं, तो प्रॉब्लम क्या होगी कि जब यूज़र मान लीजिए लॉगिन करने आएगा तो उस टाइम में उसको तो नेम भी नहीं मिलेगा और पासवर्ड भी नहीं मिलेगा। तो उस टाइम में प्रॉब्लम क्या होगा कि वो आपका सेट प्रेफरेंसेस फेल हो जाएगा। तो उस कंडीशन में प्रॉब्लम आ जाएगी, क्या एरर आ सकता है। इसलिए आपको क्या करना है, ईमेल और पासवर्ड दो चीज़ें यूज़ करना है उसमें।
तो आपको यहाँ पर ईमेल और पासवर्ड यूज़ करना है। इसमें आपको क्या करना है, व्यू में चले जाना है एंड व्यू में जाने के बाद आपको मिल जाएगा यहाँ पर नीचे में गेट टेक्स्ट वाला टेक्स्ट व्यू, गेट टेक्स्ट आपको इसमें भी लगाना है and text view get text आपको इसमें भी लगाना है। इसमें क्या करना है, ईमेल वाले में एडिट टेक्स्ट ईमेल आपको गेट कर लेना है एंड यहाँ पर पासवर्ड में एडिट टेक्स्ट पासवर्ड गेट कर लेना है। तो यहाँ पर एडिट टेक्स्ट ईमेल में हम यूज़र अपना ईमेल टाइप करेगा एंड एडिट टेक्स्ट पासवर्ड में यूज़र अपना पासवर्ड टाइप करेगा। तो यहाँ पर अब ये ब्लॉक कंप्लीट हो चुका है। अब हमें क्या करना है, इस ब्लॉक से हम बाहर निकलेंगे और चले जाएंगे इसमें यूज़र के प्रोफाइल पेज में। प्रोफाइल पेज में आने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर ये जो है हम इसे डिलीट कर लेते हैं, रीसेट पूरा कंटिन्यू डिलीट, और इसे भी मैं डिलीट कर लेता हूँ एकदम साफ सुथरा। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर ये जो जितना भी चीज़ है तो हेलो ये वाला है, तो हमें नाम और ईमेल, तो यूज़र अपना नाम चेंज करेगा, ईमेल तो चेंज नहीं करेगा। तो हमें एडिट टेक्स्ट में एक ऐसे करके लगाना होगा और इस एडिट टेक्स्ट को हम लोग यहाँ पर हिंट टाइप करेंगे। हिंट में हमें लिखना है यहाँ पर इंटर योर नेम, इस तरह से करके आपको इंटर योर नेम कर लेना है। और इसके बाद यहाँ पर हिंट के कलर को आपको कर लेना है वाइट, आप अपने कलर के हिसाब से कर लीजिएगा। और यहाँ पर आपको करना क्या है, टेक्स्ट के स्टाइल को कर लेना है बोल्ड, टेक्स्ट के कलर को भी कर लेना है वाइट, और इसके बाद टेक्स्ट साइज को आपको कर लेना है 14 एस पी, ताकि ये कुछ बड़ा हो जाए और दिखे यहाँ पर। एंड इसके बाद आपको क्या करना है, इसमें आपको गेट टेक्स्ट भी करना होगा। तो एडिट टेक्स्ट आपको यहाँ पर एडिट टेक्स्ट 1 है तो आप इसको रीनेम कर लीजिए। इसे मैं रीनेम कर लेता हूँ एडिट टेक्स्ट नेम, ओके। और इसके बाद ईमेल तो चेंज नहीं करना है आपको, एडिट टेक्स्ट नेम चेंज करना है। और यहाँ पर आपको क्या करना है, ये वाला चेंज पासवर्ड जो है, तो हम लोग पासवर्ड कैसे चेंज करेंगे, इसके ओरिएंटेशन को आपको करना होगा वर्टिकल, अगर हॉरिजॉन्टल है तो आप वर्टिकल कर लीजिए। और इसके बाद इसमें आपको लीनियर एज ला करके ऐसे ड्रॉप करना है इसके अंदर में। और इसके बाद आपको इस लीनियर का पैडिंग ज़ीरो करना होगा, इस लीनियर के पैडिंग को आपको ज़ीरो कर लेना है। और इसमें आपको लगाना है एक एडिट टेक्स्ट, ऐसे आपको एडिट टेक्स्ट लगा लेना है। और एडिट टेक्स्ट के हिंट को आपको सेट कर लेना है प्लीज़, इस तरह से please enter your new password. यहाँ पर please enter your new password करना है या फिर please enter your confirm password करना है। तो फिलहाल हम न्यू पासवर्ड ही सेट करेंगे ताकि ये डायरेक्ट यूज़र अपना पासवर्ड जब भी मन तब चेंज कर पाए। तो यहाँ पर हिंट का कलर आपको कर लेना है ब्लैक कलर, जो भी कलर आपकी मर्जी है वो कलर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। टेक्स्ट का भी कलर आपका वही हो जाएगा।
टेक्स्ट का कलर ब्लैक है और इसके बाद टेक्स्ट स्टाइल कुछ नहीं करना, आपको बस छोड़ देना है। इसके बाद आपको एक बटन लगाना है, यहाँ पर एक बटन इंसर्ट कर देना है और बटन के साइज़ को हम लोग थोड़ा छोटा बड़ा करेंगे। तो बटन के हाइट को हम लोग कोशिश करेंगे 40 डीपी करने के लिए, तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा। और इसके बाद हमें क्या करना है, इसके विड्थ को विड्थ को तो छोड़ देना है, विड्थ को कुछ नहीं करना है। और इसके बाद इसके अंदर के बटन के साइज टेक्स्ट को हम लोग कन्वर्ट करेंगे डन में, डन लिख देंगे। और यहाँ पर अब इसके टेक्स्ट स्टाइल को हम लोग थोड़ा सा बोल्ड करेंगे और इसके टेक्स्ट साइज को हम लोग थोड़ा सा कम करेंगे 11 एस पी तक। इसके बाद अब हमारे ये बटन भी कंप्लीट हो चुका है। प्लीज़ इंटर योर टेक्स्ट, ये वाला एडिट टेक्स्ट को हम लोग रीनेम करेंगे। एडिट टेक्स्ट पासवर्ड हो जाएगा, एडिट टेक्स्ट टू को हम लोग पासवर्ड के नाम से जानेंगे, एडिट टेक्स्ट पासवर्ड। और इसके बाद आपका ये हो जाएगा हेलो जो ये है, तो आप इसको रीनेम कर लीजिएगा, इसको कर लीजिएगा टेक्स्ट व्यू नेम। और यहाँ पर ईमेल, इसे आप कर लेना है आपको edit text text view email, ताकि ये है आपका यूज़र का नेम, यूज़र का ईमेल, और यहाँ पर यूज़र वो चेंज करेगा एडिट टेक्स्ट नेम। तो आपको अब ये आपका डन बटन है, बटन वन, और इसके बाद आपका ये है इमेज व्यू टू। तो अब आपको क्या करना है, ये दोनों को कुछ नहीं करना है, ये दोनों के हाइट विड्थ को आप मैनेज भी कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल आप छोड़ दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हम लोग इसे गोन करने वाले हैं। अगर फ़िलहाल अगर ऐसा होता तो हम लोग शायद इसके ऐसा कर लेते हैं, इसको हम लोग नीचे कर लेंगे, ओके, और बीच में थोड़ा सा खाली रहेगा। या फिर हम लोग ऐसा भी कर सकते हैं कि एक लीनियर ला करके ऐसे लगा सकते हैं और लीनियर के अंदर में आपको हेलो लगा देना है और इसके बाद एडिट टेक्स्ट वाला नेम भी आपको लगा देना है, ऐसे करके हेलो आपको इधर कर लेना है, ओ हेलो को आपको इस साइड में कर लेना है। अरे यार ये क्या हो रहा है, हम्म, ओहो ओ मैं समझ गया। तो इसके हेलो को आपको क्या कर लेना है, हेलो के विड्थ को आपको रैप कंटेंट करके छोड़ देना है। तो ये आपका कुछ ऐसा बन जाएगा और इसमें अब कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो अब इसके बाद इसकी पैडिंग को आपको कर लेना है जीरो। आपको समझ में आ गया होगा, अगर नहीं समझ में आया तो मैं एक बार फिर से करके आपको दिखा देता हूँ आपको क्या करना है। बाय द वे आपका ऐसा कुछ रहेगा, अगर आपको समझ में आ गया तो थोड़ा सा स्किप कर सकते हैं। यहाँ पर मान लीजिए आपका ये है तो आपको यहाँ पर एक लीनियर एच लेके लगाना है यहाँ पर, और इसके पैडिंग को आप पहले ही जीरो कर लीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर पहले आपको रखना है हेलो, ओके, और इसके विड्थ को आप कर लीजिए रैप कंटेंट, हो जाएगा। इसके बाद इंटर योर नेम को पकड़ के आपको यहाँ पे लगा देना है, बस हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पर आपका ईमेल आ जाएगा, तो यहाँ पर आपका नेम आ जाएगा। तो ये वाला अब इतना हो चुका है। अब हमें नाम चेंज करना है, तो नाम कैसे चेंज करेंगे, चलिए अब हम ब्लॉक के पास चलते हैं। तो ये हमारा इतना है, इसे हम लोग फिक्स ही कर देते तो अच्छा होता क्या।
इसके विड्थ को, हाइट को हम लोग फिक्स करने का नहीं करें, छोड़िए इसे नहीं करना है, हो जाएगा, इतना मैनेज हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको इवेंट में जाना है, मोर ब्लॉक में एक रेडियस, कॉर्नर रेडियस वाला ब्लॉक आपको बना लेना है खुद से, मैंने पिछले वीडियो में बताया हुआ है। तो आप जा कर के वहाँ से सेट कॉर्नर रेडियस का वीडियो प्लेलिस्ट में भी मिल जाएगा और उसका यूआरएल मैंने, प्लेलिस्ट का यूआरएल मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। एडवांस ट्यूटोरियल जो होगा Sketchware का, उसमें आपको मिल जाएगा ये वीडियो, तो आप देख सकते हैं वहाँ से जाके। और Rounded Image व्यू, उसका भी मैंने वीडियो बना दिया है, तो आप देख, जा कर के देख लीजिए। तो यहाँ पर मैंने Rounded Image व्यू 2 के नेम से रखा हुआ है, लेकिन यहाँ पर मैंने इसके अंदर में टाइप किया है इमेज व्यू 1। आप देख सकते हैं यहाँ पर इमेज व्यू 1 है एंड यहाँ पर भी इमेज व्यू 1 है, है ना। तो मैं यहाँ से अब इसे बैक करता हूँ और आपको दिखाता हूँ इमेज व्यू कौन सा 1 है। तो ये है मेरा इमेज व्यू 1, है ना। इसकी आप आईडी देख सकते हैं, इमेज व्यू 1 है। तो अब फिलहाल हमें क्या करना है, ये है इमेज व्यू 2 और ये है बटन 1 और ये है बटन 2। तो बटन 1 को हम लोग थोड़ा सा राउंड, पूरा राउंड करेंगे और बटन 2 को हम लोग थोड़ा सा राउंड करेंगे, यानी तो दोनों को पूरा राउंड कर सकते हैं। तो अब रेडियस 2 वाला ब्लॉक हम लोग ऑन क्रिएट में इम्प्लीमेंट करेंगे। तो यहाँ पर हम लोगों ने इतना चीज़ सेट करा हुआ है, तो आप देख सकते हैं रेडियस 2 वाला इमेज, राउंडेड 2 वाला हमने लगा दिया राउंड इमेज को, और इसके बाद इमेज व्यू 2 भी हमने लगा लिया है। इसके बाद हम यहाँ पर ऐसे ऐसे करके एक दो ब्लॉक और लगा लेंगे, जिसमें इमेज व्यू 2 भी राउंडेड हो चुका है, इमेज व्यू 1 भी राउंडेड हो चुका है, क्योंकि ये image view rounded image 2 दिख रहा है लेकिन 1 है। और इसके बाद इमेज व्यू 2 हो गया। इसके बाद हम लोग बटन का यूज़ करेंगे, तो बटन 1 एंड हम लोग ये बटन 2 लेंगे, क्योंकि हमारे पास तो दो बटन्स हैं, तो ये दो बटन हो चुके हैं। तो इसके बाद हमें क्या करना है, सबके रेडियस को हमें 50-50 कर लेना है, ताकि पूरा पूरा राउंड चाहिए हमें, 50-50 करना है। और ये दोनों बटन के साइडों को थोड़ा सा आप पाँच पाँच कर लीजिएगा तो अच्छा रहेगा, पाँच पाँच। एंड बटन के कलर को आपको करना है, बटन 1 आपका वाइट ही रहेगा, बटन 1 के कलर को हम लोग वाइट करेंगे, वाइट का कलर कोड होता है सिक्स टाइम एफ। एंड इसके बाद ये जो बटन 2 है, बटन 2 के कलर को हम लोग कैसा करेंगे, यहाँ से देख लेना चाहिए हम लोग को। ये जो बटन का कलर होगा हमारा कौन सा कलर रहे तो अच्छा लगेगा, बैकग्राउंड, बैकग्राउंड कलर पे हम लोग जा कर के देखेंगे। ये हमारा पर्पल का कलर है, deep purple colour. Deep purple colour में हम लोग कौन सा कलर यूज़ करेंगे, आ, ये वाला कलर यूज़ करेंगे, अच्छा लगेगा ना। इससे और थोड़ा सा हमें फीका यूज़ करना चाहिए इसके ऊपर वाला। तो इसके ऊपर वाला का कोड क्या है, 512 डी ए एट। तो 512 डी ए एट हम लोग यूज़ कर लेते हैं यहाँ पे, 512 डी ए एट ऐसे हम लोग यूज़ कर लेंगे, हैश 512, इसके बाद डी ए एट, और इसको सेव कर लेना है। इसके बाद आपका यहाँ पर इतना कंप्लीट हो चुका है।
तो अब हमें गोन और हाइड मतलब शो और विजिबल करना है। तो ये दो चीज़ हो चुका राउंड, ये भी राउंड हो चुका है, तीनों राउंड हो गया, ये भी राउंड हो गया, मतलब चार ब्लॉक हमने राउंड के लिए लगाया हुआ है। और इसके बाद आपको ये वाला गोन करना है और ये जो लीनियर है आपका, इस लीनियर को आपको गोन करना है। तो इस लीनियर का नेम क्या है, लीनियर अठारह है। तो फिलहाल हम इसे लीनियर पासवर्ड, लीनियर पासवर्ड के नाम से सेव रखेंगे। ओके, तो यहाँ पर हमें लीनियर पासवर्ड गोन करना है, एक ये बटन गोन करना है, बटन वन, लीनियर पासवर्ड और ये वाला एडिट टेक्स्ट नेम। तो हम तीनों चीज़ों को गोन करते हैं यहाँ पर। गोन मतलब कि नहीं दिखना चाहिए। तो set visible, set visible, set visible तीन टाइम में लगाएंगे। तो फर्स्ट वाले में हम लगाएंगे क्या, edit text name. Edit text name आपको मिल जाएगा यहाँ पे, एडिट टेक्स्ट नेम। एंड इसके बाद हम लोग लगाएंगे लीनियर पासवर्ड। लीनियर पासवर्ड आपका बटन, बटन वन भी आपको हाइड करना है। तो यहाँ पर बटन वन पहले हाइड करेंगे एंड इसके बाद आपको यहाँ पर लीनियर पासवर्ड मिल जाएगा। तो इसे भी आप गोन कर लीजिएगा। सबको हमें गोन कर लेना है, सबको हम गोन कर लेते हैं फटाफट से, भाई जल्दी हो जाओ। तो ये हमारा इतना हो चुका है। तो ये इतना चीज़ हमें गोन कर लिया हमने। इसके बाद हमें क्या करना है, अब इसके ब्लॉक बिल्डिंग करना है। तो यहाँ पर इसका नेम हमें फीच करना है। तो टेक्स्ट व्यू नेम में और ईमेल में, ये टेक्स्ट व्यू नेम और एडिट टेक्स्ट नेम दोनों में हमारा नेम आएगा और टेक्स्ट व्यू ईमेल में हमारा ईमेल आएगा। तो चलिए कंपोनेंट में चलते हैं। यहाँ से आपको प्लस करना है फायरबेस डेटाबेस को, और डेटाबेस का नाम आप एफ डी बी रखे हुए थे, एफ डी बी और इंटर यूज़र लोकेशन यूजर्स। इसके बाद आपको ऐड करना है। ये मैंने एफ डी बी और यूजर्स इसलिए लिया है ताकि मैं आपको दिखा दूं, यूज़र ऑथ में आपको यहाँ पर एफ डी बी और यूजर्स ही दिखेगा, है ना। एफ डी बी और यूजर्स है, और एफ ऑथ में आपको एफ ऑथ ही दिखेगा फायरबेस ऑथ में, और सेट प्रेफरेंसेस में डेटा आपको दिखेगा। तो यहाँ से अब आपको यहाँ से चले जाना है प्रोफाइल एक्टिविटी में, और इसके बाद अब आपको ऑन चाइल्ड एडिट पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, कंपोनेंट पे, कंपोनेंट पे जाने के बाद आपको यहाँ से data get children to list map, यहाँ से आप क्या करेंगे, इसके डेटा को लाएंगे टेक्स्ट व्यू के पास। आपका एक टेक्स्ट व्यू आएगा यहाँ पे, ये सेट टेक्स्ट और इसके बाद ये सेट टेक्स्ट। इसमें आपको रखना है text view name, text view name आपको मिल गया, और इसमें आपको रखना है टेक्स्ट व्यू ईमेल। ओके, तो यहाँ पर टेक्स्ट व्यू नेम में हम लोग टेक्स्ट व्यू नेम गेट करेंगे, और यहाँ पे आपको मिल जाएगा एक कंट्रोल का ब्लॉक लीजिएगा, इफ देन, इफ देन का ब्लॉक लेना है, और यहाँ पर ऑपरेटर में जाने के बाद आपको एक इक्वल्स का ब्लॉक चूज करना है, ये वाला इक्वल्स का ब्लॉक है। और इफ चाइल्ड की इक्वल्स, यहाँ पर आपको कंपोनेंट में जाने के बाद आपको एक फायरबेस डेटाबेस का हो चुका है, तो हमें फायरबेस ऑथ का भी यूज़ करेंगे, ऐड कर लेंगे एफ ऑथ को भी।
एफ एफ ऑथ को ऐड कर लेंगे यहाँ पर ऐसे, और इसके बाद इसी में जाएंगे हम लोग ऑन चाइल्ड एडेड में, और यहाँ पर जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से ब्लॉक में आपको मिल जाएगा ये सारा चीज़ गेट यू आई डी। तो यहाँ पर गेट यू आई डी आपको मिल जाएगा। अगर आपका चाइल्ड की जो है यू आई डी के बराबर है तब आपका इसमें चाइल्ड किया जाएगा, चाइल्ड व्यू गेट किया जाएगा। उसके पहले आपको यहाँ पर ऐड करना है ज्वाइन एंड ज्वाइन का ब्लॉक, ज्वाइन एंड फिर से आपको एक ज्वाइन का ब्लॉक लगाना है। आपको इस ब्लॉक में क्या करना है, इस ब्लॉक के अंदर आपको लगाना है चाइल्ड मैप, नहीं इसमें वेरिएबल में आपको जाना है और यहाँ से आपको एक मैप क्रिएट कर लेना है। फिलहाल मैं इसे रिमूव करके आपको दिखाता हूँ ऐड कैसे करना है। ऐड वेरिएबल पर टैप करना है, मैप पर जाना है और इसमें आप कुछ भी डाटा टाइप कर लीजिए और इसके बाद आपको यहाँ से ले लेना है ये गेट की वाला। गेट की जैसे आएगा यहाँ पर, और इसके बाद आपको चाइल्ड व्यू यहाँ पर लगा लेना है, चाइल्ड व्यू आज चाइल्ड वैल्यू। इसके बाद गेट की आपको क्या गेट करना है, टेक्स्ट व्यू नेम गेट करना है ना, तो हम लोग यहाँ पर नेम गेट करेंगे N A M E, because name हम लोग इसलिए गेट करेंगे ताकि मैं आपको दिखा दूँ। यहाँ पर, यहाँ पर मैं यूज़र ऑथ एक्टिविटी में मैंने फायरबेस ऑथ में जो नेम यूज़ किया है, यहाँ पर आप देख लीजिए नेम है, ईमेल है, मोबाइल है, पासवर्ड है, यूआरएल है, मतलब सब चीज़ स्मॉल स्मॉल में है, तो इसलिए हम लोग वहाँ पर स्मॉल में यूज़ करेंगे। तो हमारा प्रोफाइल एक्टिविटी में है ऑन चाइल्ड एडेड में, तो यहाँ पर हमारा हो चुका है नेम, और इसके बाद हमें यहाँ पर ईमेल ऐड करना है। तो ईमेल में हम डायरेक्ट यहाँ पर एक कंपोनेंट ऐड करते हैं सेट प्रेफरेंसेस, जो कि ये है आपका सेट प्रेफरेंसेस एसपी, और इसमें हम लोग यूजर्स ऐसे करे हुए थे, यूजर्स ऐड करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने यूजर्स ही ऐड किया हुआ था। इसमें यूज़र ऑथ में आपको देखना पड़ेगा यहाँ पर कि यहाँ पर एसपी डाटा आपको मिल जाएगा, एसपी के साथ डाटा है, यूजर्स नहीं है। तो आपको यहाँ पर प्रोफाइल में एसपी के साथ डाटा ऐड करना होगा। डिलीट कंपोनेंट, यहाँ पर आपको सेट प्रेफरेंसेस दिख जाएगा जिसमें हम लोग एसपी करेंगे एंड यहाँ पर डाटा करेंगे, ऐड कर लेंगे। तो अब यहाँ पर क्या होगा कि फायरबेस डेटाबेस में हम लोग जाएंगे और इसमें जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर कंपोनेंट में जाने के बाद गेट डाटा की वाला यूज़ कर लेना है आपको। यहाँ से सेट प्रेफरेंसेस गेट डाटा की, तो सेट प्रेफरेंसेस को आप एसपी सेलेक्ट करिए एंड गेट डाटा की, की में आपको क्या ऐड करना है, ईमेल, है ना, ईमेल आप ऐसे ऐड कर लीजिए। तो आपका यहाँ पर आ जाएगा नेम और ईमेल दोनों चीज़ आ चुका है। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हमें यहाँ पर अब करना है पासवर्ड, पासवर्ड वाला भी हमें गेट करना है। तो यहाँ पर व्यू पर चले जाएंगे और यहाँ पर आपको मिल जाएगा सेट विजिबल, यहाँ पर सेट टेक्स्ट वाला, तो हमें जो पासवर्ड हमने सेट किया हुआ है तो पासवर्ड वाला एडिट टेक्स्ट पासवर्ड है, उसमें आपको पहले से पासवर्ड फिल करके रखना है ताकि यूज़र उसे चेंज करे और डन करे। तो यहाँ पर आप देख लीजिए यूज़र का पासवर्ड दिखेगा और ये है उसका पासवर्ड, कहाँ से हमें ले, लेना पड़ेगा, सेट प्रेफरेंसेस कंपोनेंट पे आपको मिल जाएगा और ये आपका यूज़र्स का रहेगा सेट प्रेफरेंसेस गेट की, ये वाला, और सेट प्रेफरेंसेस के साथ हम लोग गेट की लेंगे P A double S W O R D password, इस तरह से आ जाएगा password P A double S W R D, यही था ना। हम लोग को सेम टू सेम मैच करके रखना होगा। यहाँ पर यूज़र ऑथ में फायरबेस डेटाबेस में देखेंगे हम लोग, ऑथ में देखना होगा, साइन इन कंप्लीट में यहाँ पर देख सकते हैं P A double S W R D. तो यहाँ पर ईमेल और पासवर्ड इसी काम के लिए मैंने वहाँ पर लगाया हुआ है। तो यहाँ पर अब हम लोग प्रोफाइल पेज में क्या-क्या बना चुके हैं हम लोग यहाँ से देखते हैं। हमारा नेम हो चुका, इसमें भी नेम आ जाएगा, इसमें तो नेम लाना अभी बाकी है। तो चलिए हम इसमें एडिट टेक्स्ट में नेम लाते हैं। हमारे यहाँ टेक्स्ट व्यू में नेम आ चुका है तो एडिट टेक्स्ट में भी नेम आ जाना चाहिए। तो इसके बाद हम लोग यहाँ पर ये ब्लॉक यूज़ कर लेंगे। आ, कौन सा ब्लॉक है, सेट टेक्स्ट वाला। सेट टेक्स्ट वाला ब्लॉक हम लोग यहीं पर यूज़ करेंगे और इसमें हम लोग एडिट टेक्स्ट नेम लेंगे, एडिट टेक्स्ट नेम, ताकि यूज़र का नेम यहाँ पे आ जाए ऑटोमेटिक। तो यहाँ पर गेट नेम हम लोग करेंगे इसे कॉपी और इसे यहाँ पर ला करके पेस्ट कर देंगे, तो ये आपका गेट नेम हो जाएगा। एंड इसके बाद आपको क्या करना है, इतना आपका कंप्लीट हो चुका है। तो अब मैं यहाँ से इसे बैक करता हूँ और यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। अब आपको क्या बच गया, ये तो हो गया, ये भी हो गया आपका, ये बटन वटन सब कुछ हो गया है। अब इसके बाद प्लीज़ इंटर पासवर्ड, पासवर्ड भी आपका हो चुका। और अब बच गया है ये वाला प्रोफाइल, प्रोफाइल का आइकॉन। तो प्रोफाइल आइकॉन में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर फायरबेस डेटाबेस में जाएंगे ऑल चाइल्ड एडेड में, और इसके बाद हम लोग यहाँ पर एक और सेट करेंगे, पर व्यू में जाएंगे और व्यू में जाने के बाद आपको यहाँ पर इमेज व्यू लेना है, इमेज व्यू सेट यूआरएल है ना। इसके बाद आपको इमेज व्यू सेलेक्ट कर लेना है, इमेज व्यू आपका वन है, इमेज व्यू वन है, आप देख सकते हैं यहाँ पर, ताकि कंफर्मेशन कर लेना है, इमेज व्यू वन है, ओके। तो अब हम क्या करते हैं, कंपोनेंट में फायरबेस डेटाबेस में जाते हैं ऑन चाइल्ड एडेड के साथ, और यहाँ पर अब यूआरएल में आपको क्या लगाना है, यूआरएल में बस आपको सेट डेटा की लगाना है, चाइल्ड वैल्यू लगाना है, और इसके बाद आपको यहाँ पर यूआरएल टाइप करना है, यूआरएल, क्योंकि वहाँ पर यूआरएल वाला आपने ब्लैंक करके छोड़ा हुआ है, तो ब्लैंक अगर नहीं रहता तो यहाँ पर सेट इमेज फ्रॉम यूआरएल करते तो खाली रहता तो वहाँ पर एरर आ जाता। तो इस तरह से इतना कंप्लीट हो चुका है। तो अब इसमें आपको कुछ नहीं करना है यहाँ पर, अब आपको जो भी चीज़ करना है यहाँ पर करना है। माई अर्निंग्स है, रेफर ए फ्रेंड है, चेंज पासवर्ड पे क्लिक करना है और कॉन्टैक्ट अस पे। इसके बाद प्राइवेसी पॉलिसी आ जाएगा, लॉग आउट आ जाएगा। तो इतना चीज़ हम लोग माई अर्निंग्स वाला पेज बना लेते हैं। और रेफर ए फ्रेंड, तो हम लोग चेक करेंगे यहाँ पर refer friend, refer activity, referral XML है, है ना। तो हम लोग यहाँ पर सेट आज कर ही लेते हैं। ये हमारा माई अर्निंग्स है, तो हम इसे रीनेम करेंगे linear my earnings, linear my E A R N I N G S, linear earnings. इसके बाद रेफर ए फ्रेंड, तो इसकी आईडी हम करेंगे R E F E double R L referral. And इसके बाद हम लोग चेंज पासवर्ड है, तो चेंज पासवर्ड के लीनियर को हम लोग करेंगे चेंज पासवर्ड। बस कुछ भी टाइप करना है ताकि आपको समझ में आ पाए बाद में। और इसके बाद आपको कॉन्टैक्ट अस वाला पेज है, तो यहाँ पर आपको लीनियर कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट अस ऐसे करके सेट कर देना है। और इसके बाद ये है आपका प्राइवेसी पॉलिसी, तो इसके बाद आपको यहाँ पर सेट करना है P R I V A C Y privacy policy. तो इतना हो चुका। और इसके बाद हमें क्या करना है, ये लॉग आउट है तो इसे लीनियर लॉग आउट यूज़ करेंगे, L O G O U T. तो यहाँ पर अब इतना सेलेक्ट सेव हो चुका है। और इसके बाद हमें क्या करना है, अब इसे कुछ नहीं करना है, अब हम इसे रन करके चेक करेंगे कि अब हमारा कैसा वर्क कर रहा है। तो सेव करता हूँ फिलहाल मैं, और वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है तो मैं अब इसे रन करके दिखाता हूँ आपको कि ये कैसा वर्क कर रहा है। तो अब हमारा ये फाइल बिल्ड हो रहा है और जैसे ये बिल्ड होता है मैं इसे रन करके आपको दिखा रहा हूँ इंस्टॉल करके। फिलहाल के लिए मैं इंटरनेट कनेक्शन ऑन करता हूँ, इसे इंस्टॉल कर लेता हूँ। और अब ये जैसे इंस्टॉल होगा मैं इसमें लॉगिन साइन अप करके सब चीज़ आपको दिखाऊंगा कि ये कैसे वर्क कर रहा है। और इसमें सब कुछ आएगा, नेम वगैरह सब कुछ डेटा आएगा। और यहाँ पर मैं इसे ओपन करता हूँ। इसके बाद स्टार्ट बटन पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपका ईमेल आ जाएगा। तो मान लीजिए मैं यहाँ पर Ashish techno zone at Gmail dot com इतना यूज़ कर लेता हूँ। एंड पासवर्ड में, सॉरी ये तो आपका साइन अप पेज है ना, तो साइन अप में यहाँ पर आशीष लिखता हूँ, आशीष कुमार। और इसके बाद मोबाइल में मान लीजिए कुछ भी टाइप करना है तो one two three four five six seven eight nine ten फिलहाल। और इसके बाद पासवर्ड में आपको क्या करना है, one two three four five six में इतना रख रहा हूँ सो के लिए। और इसके बाद मैं इसे ये देख लेता हूँ और साइन अप बटन पर मैं क्लिक करता हूँ तो ये यहाँ पर this email is already in use by another email, तो यहाँ पर ऑलरेडी यूज़ में है तो हम डबल ई लगा लेंगे। इसके बाद साइन अप बटन पर प्रेस करेंगे तो हमारा ये साइन अप हो चुका है। इसके बाद हमें क्या करना है, लॉगिन बटन पर टैप करना है और ये लॉगिन सक्सेसफुल हो चुका है। इसके बाद हम लोग देखेंगे प्रोफाइल में, तो प्रोफाइल में यहाँ पर देख सकते हैं Ashish Techno Zone आ चुका है, यहाँ पर आपका ईमेल आ चुका है और ये आपका इमेज व्यू भी आ चुका है। तो यहाँ पर हमने पचास रखा हुआ था, तो आपको इसको और भी ज़्यादा कर लेना है, तो ज़्यादा कर लीजिएगा तो ये ऑटोमेटिक आ जाएगा। और यहाँ पर ये चीज़ नहीं दिख रहा है, रीज़न क्या है कि मैंने इसे हाइड कर दिया, हमें इस चीज़ को हाइड करना चाहिए, तो प्रॉब्लम है, मैंने इसे हाइड कर दिया है। तो इसे हम नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करने की कोशिश करेंगे और अगर आप क्लियर कर पाते हैं तो आप खुद से क्लियर कर लीजिए। और बाकी के इस वीडियो में जितना बाकी रह गया तो हम नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करेंगे, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करिए और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और बाकी अगर आपके मन में कोई डाउट्स रह गए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर इंस्टाग्राम, टेलीग्राम तो सब कुछ है ही, आप बाकी समझदार हैं, आप कहीं भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मुझसे। तो बाकी आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।